चीकोज रेस्पीज को सब्सक्राइब करें, बेल आइकोन को टैप करें ताकि मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचें नमस्कार दोस्तों, हरे कृष्णा मेरे इस चैनल पर आपका स्वागत है आप सबी को दशेहरा यानि की वीजय दश्मी की हारदिक शुब कामनाई दशेहरा एक प्रसिद हिंदू त्योहार है, जो अच्छाई की भुराई पर और असत्य पर सत्य की जीत की खुशी में मनाया जाता है इसे वीजय दश्मी के नाम से भी जाना जाता है इस दिन भगवान राम ने रावन का वद किया था तथा देवी दुर्गा ने नो रात दस दिन के युद के बाद महिशा सुर्पर विजे प्राप्त की थी दशेहरा बड़े ही हर्ष उल्लास के साथ मनाया जाता है क्योंकि यह तिवार ही हर्ष उल्लास और वीजे का प्रतीक है दशेहरे में रावन के दस सीर, दस पापों के सूचक माने जाते हैं काम, क्रोध, लोग, मो, हिंसा, अलस्य, जूट, अहंकार, मद और चोरी इन सबी पापों से हम किसी ना किसी रूप में जुड़े हुए हैं और किसी ना किसी रूप में मुक्ति भी चाते हैं हर साल रावन का पुतला बड़े से बड़ा बना कर जलाते हैं कि शायद हमारी बुराइयां भी इस पुतले में जल कर स्वाहा हो जाए लेकिन क्या ऐसा होता है नहीं क्योंकि हम कोशिश ही नहीं करते अगर हमारी वैस समाज की बुराईयां सच में रावन के पुतले के साथ अगनी में जली होती तो क्या हम हर साल रावन के पुतले को जलाते या बड़े से बड़ा बनाते इसका अर्थ ये है कि हम मानते भी हैं और जानते हैं कि समाज में बुराईयां और असमान ताएं रावन के पुतले की तरह हर साल बड़ी से बड़ी होती जा रही है रावन के पुतले को तो बड़ी असानी से जला कर खतम कर देते हैं लेकिन मजा तो तब आए जब हम अपनी बुराईयों को भी निकाल दें जला दें हम इन तेहारों पर सिर्फ परंपरा निभाते हैं इन सब के पीछे संदेश और संकेतों को अपने जीवन में नहीं उतारते यह पर्व हमें संदेश देता है कि अन्याए और अधर्म कातो विनाश हर हाल में सुनिश्चित है हम इन सब बातों को भूल कर अपने तेहारों को सिर्फ मनुरंजन तक ही सीमित रखते हैं दशेहरे के इस्त्योहार पर हम सभी है सोचने के लिए मजबूर हों कि देश और समाज की प्रत्ती के लिए हमें अपनी सभी बुराईयों को रावन के पुतले के साथ साथ सदा के लिए जलाना है हमें स्वयम को बदलना है किसी और को नहीं क्योंकि हमारे अंदर आया बदलाव दूसरों को अपने आप ही बदलने को प्रेरित करेगा आज के लिए इतना ही फिर मिलते हैं धन्यवाद हरे कृष्णा